Hello guys, welcome to my YouTube channel. My name is Arjun Marwal and recently I cleared SBI PO and SBI clerk both. So मैंने कल एक वीडियो डाला था जिसमें मैंने SBI CLERK का मेरे प्री का जो स्कोर कार्ड था और उसमें जो मैंने मिस्टेक्स की थी वो मैंने आपको बताई थी, ठीक है। तो आज जो है हम मेंस की बात करेंगे, जो मेंस में मैंने मिस्टेक्स की है और जो आपको रिपीट नहीं करनी है। एक कहावत है कि अगर इंसान खुद की गलतियों से से ज़्यादा सीख सीखने की कोशिश करेगा तो उसका पूरा जीवन है ना जो कम पड़ जाएगा। तो कुछ गलतियों से ना दूसरों की गलतियों से सीखना पड़ता है हमें, और ताकि हम जल्दी इम्प्रूव हो सके, खुद में इम्प्रूवमेंट ला सके जल्दी। तो ये चीज़ें एक तो मैं जो गलतियाँ बताऊँगा अपनी वो आपको रिपीट नहीं करनी है, ठीक है। और इसके अलावा जो है ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, एंड तक देखना। और जिन्होंने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया हो, मैं बोलता नहीं सब्सक्राइब करने के लिए, लेकिन जिन्होंने नहीं किया अब तक नए जुड़ रहे हो सब सब्सक्राइब कर लेना और इसके अलावा शेयर वगैरह भी कर देना आप, ठीक है। और जो है एंड तक देखना वीडियो। तो वो जो है मेरा स्कोर कार्ड मेंस का वो मैं आपको दिखाता हूँ, तो इसे देख लीजिए पहले।
सो गाइज ये मेरे मेंस का फाइनल स्कोर कार्ड है और मार्क्स देख सकते हैं काफ़ी कम है, मतलब बोलते हैं ना कि बाल बाल बचना, तो वो सीन था। हालांकि एक नंबर ज़्यादा है लेकिन फिर भी बहुत कम है। तो ये ओबीसी की कट ऑफ थी 78.25 और मेरे मार्क्स है 79.25, ठीक है। तो कुछ गलतियों की वजह से मार्क्स कम रह गए, तो वो आपको गलतियाँ रिपीट नहीं करनी है, ठीक है। तो ये सीन था। और इसके अलावा ये दे रखा है you have been provisionally selected subject, subject to qualifying in the language test as per advertisement and completion of other formalities at the time of joining. Please await further instruction from SBI local head office of your state. ठीक है, तो ये जो रिजल्ट था वो फाइनल रिजल्ट ये था, आउट ऑफ 200 मार्क्स में से था, ठीक है।
ओके, सो आपने देख लिया होगा ये मेरा स्कोर कार्ड था और मेरे जो मार्क्स हैं वो 79.25 आए हैं और जबकि गुजरात की जो कट ऑफ थी वो 78.25 थी। सो आपको लग गया होगा कि यार ये प्री में तो जो है 88.75 मार्क्स थे और मेंस में इतने कम मार्क्स क्यों हैं। तो उसके पीछे का रीज़न काफ़ी बड़ा है। एक तो क्या चीज़ है कि जब मेरा जो है ये SBI CLERK का मेंस का एग्ज़ाम था वो फर्स्ट ऑफ अक्टूबर को था और इसके अलावा जो है ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ सितंबर को मेरा जो आर आर बी पी ओ का एग्ज़ाम था वो था मेंस का। सो मैंने एक गलती भी मान सकते हैं या फिर उस टाइम पे जो मेरे को सही लगा वो मैंने किया था। मैंने आर आर बी पी ओ के लिए हिंदी को चूज़ किया था और हिंदी में मेरे मार्क्स भी अच्छे आए, लेकिन जो है एक महीने पहले से मैंने इंग्लिश को पढ़ना छोड़ दिया था और हाथ भी नहीं लगाया। तो जो है मेंस के लिए मैंने हिंदी चूज़ की और हिंदी को पढ़ रहा था मैं। तो लेकिन जब ट्वेंटी ट्वेंटी फिफ्थ के बाद में जब मेरे को टाइम मिला पाँच दिन का तो पाँच दिन में इंग्लिश को इतना पढ़ नहीं पाया मैं, क्योंकि इसके अलावा जो है जीए भी पढ़नी थी, क्वांट भी पढ़नी थी, रीजनिंग भी पढ़नी थी। सो हिंदी को इतना टाइम देना मुश्किल हो गया, सॉरी इंग्लिश को, और हिंदी का जो दिमाग में चल रहा था उसको निकालना मुश्किल हो गया और पाँच दिन के टाइम में। सो वो एक मिस्टेक भी मान सकते हैं अगर आप, आपके पास बीच में टाइम नहीं मिलता तो। अगर पंद्रह से बीस दिन का टाइम है बीच में तो आप चूज़ कर सकते हैं हिंदी भी। और जो R R B P O का एग्ज़ाम था वो रिज़ल्ट जो है प्री का वो लगभग बीस बीस दिन पहले आ गया था। और उन बीस दिन में फिर मैंने केवल हिंदी के लिए तैयारी की, क्योंकि R R B P O का तैयारी करनी थी। और जो SBI CLERK का रिज़ल्ट था वो लगभग R R B P O के मेंस के पहले तीन चार दिन पहले आया था। तो फिर इंग्लिश के लिए इतना टाइम नहीं दे पाया। तो इंग्लिश में मैंने ट्वेंटी टू क्वेश्चन किए थे SBI CLERK Mains में, और उसकी वजह से उसमें जो है इंग्लिश में थोड़े बहुत गलत भी हुए होंगे। और एक जो है इसका रीज़न ये था कि जो रीजनिंग पार्ट आता है ना, रीजनिंग में उस टाइम पे पजल वगैरह भी आई थी, मैंने दो पजल सोल्व की थी और पूरे क्वेश्चन जो है रीजनिंग में ट्वेंटी सिक्स किए थे। लेकिन जो उसमें उसके पजल के अलावा जो स्टेटमेंट और ऑप्शन वाले क्वेश्चन आते हैं ना, कथन निष्कर्ष जिसे बोलते हैं, तो वो क्वेश्चन आए थे लगभग सात से आठ क्वेश्चन, और वो मैंने, मेरे को ईजी लगे तो मैंने अटेम्प्ट कर लिए सारे, लेकिन वो काफ़ी डिफ़िकल्ट होते हैं, आप जो सोच के जाते हैं वो उसमें आंसर होता ही नहीं है, ठीक है। तो मैंने सात से आठ क्वेश्चन वो किए और इसकी वजह से मेरे लग, मैं मान सकता हूँ मेरे सारे क्वेश्चन गलत हो गए, वो लगभग एक दो सही हो गया होगा, लेकिन वो सारे गलत हो गए क्योंकि जो है मैंने वन जीरो वन क्वेश्चन किए थे टो, टोटल में टू हंड्रेड में से, लेकिन मेरे जो है वो मार्क्स आए सेवेंटी नाइन। तो आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा गलत रहा होगा। और जीके का पार्ट तो मेरा स्ट्रॉन्ग था, जीके में मैंने थर्टी फाइव किए थे और मेरे पाँच से छः क्वेश्चन गलत थे और इतने गलत हुए होंगे। इसके अलावा क्वांट में मैंने सिक्सटीन क्वेश्चन किए थे और हो सकता है एक दो क्वेश्चन गलत हो जाए, लेकिन जो है एक तो रीजनिंग का पार्ट जो है और एक इंग्लिश, इंग्लिश का तो मैंने रीजन, रीजन बता दिया आपको कि R R B P O mains की वजह से मेरे इंग्लिश में थोड़ा दिक्कत हो गया था, एक महीने तक मैं पढ़ नहीं पाया था इंग्लिश। और जो है रीजनिंग का है जो काफ़ी स्टेटमेंट वगैरह वाले क्वेश्चन थे वो काफ़ी गलत हो गए। तो आपको ये चीज़ ध्यान रख के चलना है कि एक तो या तो वो क्वेश्चन की प्रैक्टिस आपकी इतनी ज़्यादा होनी चाहिए कि आप मॉक वगैरह में कर रहे हो अगर तो आपके सारे सही होने चाहिए, या फिर जो है वहाँ अटैम्प्ट करो आप, उससे पहले आपको ज़्यादा क्वेश्चन अटैम्प्ट देख के ज़्यादा क्वेश्चन नहीं करें पूरे, एक दो क्वेश्चन या तीन चार क्वेश्चन आप करें और वो भी आपके एक्यूरेसी अच्छी होनी चाहिए, आपको लगना चाहिए कि हाँ सही है तो है ही। ऐसे नहीं कि मैंने जैसे किया मेरे को लगा था कि हाँ सारे सही हैं और मैंने काफ़ी देर तक उन पर वो किया था कि हाँ सही है या गलत है, तो उनको देख के किया था लेकिन नहीं हो पाए। तो आप कम क्वेश्चन वो करके आएँ। और इसमें मेंस में क्या होता है कि चूज ही बनना होता है, आपको हर चीज़ को चूज़ करना होता है।
आप पूरे क्वेश्चन करने की बजाय जैसे पचास क्वेश्चन आ रहे, पैंतालीस क्वेश्चन आ रहे, तो वो पूरे तो होंगे नहीं आपसे, या फिर आप ना स्पीड बना के रखोगे, लेकिन आपको चूज करना ये होता है कि जो आपसे हो सके इजी क्वेश्चन है, पजल वगैरह लेंथी आएगी लेकिन इजी वे में हो जाएगी, टाइम ज़रूर लगेगा, लेकिन आप अगर पूरे नोट डाउन करते करते सीधे सीधे चलोगे ना तो वो पूरा आपको ना सॉल्यूशन मिल जाएगा। तो आप, आप उसको ना चूज करें क्वेश्चन को, इतना नहीं जैसे मैंने सिक्सटीन क्वेश्चन किए क्वांट में तो सिक्सटीन में मेरा सिलेक्शन हो ही रहा है ना। तो आपको ये ध्यान रखना है कि ज़्यादा क्वेश्चन नहीं करना है, मतलब जितने हो सके आप उसे उतने ही करने, और लेकिन करेक्ट, करेक्ट करने और एक्यूरेसी अच्छी होनी चाहिए, ठीक है। सो ये जो है मेरे पूरे अटैम्प्ट वगैरह थे और मेरी गलतियाँ थी जो आपको रिपीट नहीं करनी है, ठीक है। और काफ़ी जो है अगर मेरा मान लो सिलेक्शन नहीं होता तो काफ़ी डिमोटिवेट होता मैं उस टाइम, और जो गलतियाँ मैंने की लेकिन वो सही रहा कि मेरा, मेरे और क्वेश्चन सही थे तो एक दो नंबर से मैं बच गया और मेरा सिलेक्शन हो गया, ठीक है। तो ये गलतियाँ आपको रिपीट नहीं करनी है, ओके।